नमस्ते फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रेणुका और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का टॉपिक कमर दर्द हमारे पहले वाले वीडियो का ही दूसरा पार्ट है, इसलिए आप प्लीज़ पहले जाके वो वाला वीडियो देखिए, मैं लिंक भेज दूँगी जिससे आगे आपको इस वीडियो को समझने में हेल्प मिल सके। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हमारी लाइफस्टाइल में हम क्या चेंजेस लाएं जिससे कि हमें कमर दर्द ना हो, और ऐसी कौन कौन सी बीमारियां हैं जिससे कि हमको कमर में दर्द होने लगता है, और हम डिफ्रेंशिएट कैसे करें कि मसल्स का दर्द क्या है या किडनी का पेन है तो वो कैसा होगा, या जीआईटी कंप्लेंट के कारण पेन है तो वो कैसा होगा, या महिलाओं में कोई तकलीफ़ है तो उससे दर्द कैसा होता है। और हम डिस्कस करेंगे कि इन सिम्टम्स के आधार पर उनको क्या होम्योपैथिक मेडिसिन दी जा सकती हैं और कमर दर्द के लिए कौन कौन सी एक्सरसाइज हेल्पफुल हो सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तन मन धन, दोस्तों ये मुहावरा हम सब ने सुना है। आज हम कोशिश करेंगे इस मुहावरे के अर्थ को रीडिफाइन करने की। दोस्तों, हम हमेशा इस मुहावरे को इसी सीक्वेंस में क्यों बोलते हैं, तन मन धन? फॉर एग्ज़ाम्पल, आप सुबह सुबह आराम कर रहे हैं तो आपका मन बोलेगा कि और सो जाएं, लेकिन तन बोलेगा दौड़ो, भागो, एक्सरसाइज करो, खेलो कूदो, फिजिकल एक्सरसाइज करो। दोस्तों, हम सबसे पहले अपने हेल्थ के बारे में सोचें। अब हम बात करेंगे कि हमें कमर दर्द किन किन बीमारियों में हो सकता है। इसमें नंबर 1 नाम आता है किडनी की बीमारी। यदि किडनी में स्टोन हो गए हैं तो कमर में दर्द हो सकता है। इसमें दोनों साइड्स पे पेन हो सकता है, फ्लैंक्स में, या वन साइडेड पेन भी हो सकता है। और इसमें डिफरेंस ये होता है मसल्स पेन से कि इसमें बहुत ही शार्प शूटिंग पेन होता है और कंटिन्यूस पेन नहीं बना रहता है। और एक चीज़ और होती है, जब वो स्टोन बॉडी में मूव करता है तो पेशेंट का पेन बढ़ जाता है। किडनी की दूसरी बीमारियों में भी कमर का दर्द मिल सकता है, जैसे यूटीआई वगैरह में, बाथरूम की जगह के इन्फेक्शन में भी कमर का दर्द मिलता है। दोस्तों, पेट संबंधी समस्याओं में भी जब कब्जियत होती है तो पेशेंट को कमर का दर्द हो जाता है। और एक बात और, महिलाओं को माहवारी के टाइम पे, मेंसेस के टाइम पर पेट में दर्द होने के साथ साथ कमर का दर्द बना रहता है, पर उसमें दर्द स्पाज्म के फॉर्म में आता है। दोस्तों, सभी को कभी ना कभी कोई ना कोई तरह का कमर का दर्द बना रहता है। मैं यहाँ पे ये पॉइंट डिस्कस करूँगी कि आपको इसको कब सीरियसली लेना है। नंबर 1, जब पेशेंट को कमर का दर्द 1 या 2 हफ्ते से लगातार बना हुआ हो। नंबर 2, उसको तकलीफ़, कमर के दर्द की तकलीफ़ सोने में भी हो रही हो और करवट लेने में तकलीफ़ बढ़ जाती हो। नंबर 3, पेन इतना ज़्यादा हो कि अनबीरेबल हो तो भी सीरियसली लेना चाहिए। नंबर 4, जब पेशेंट को कमर के दर्द के साथ साथ न्यूरोलॉजिकल सिम्टम भी आने लग जाएं, मीन्स पैरों में झुनझुनी आना, कमर में सुनपन होना आदि।
और लास्ट, जब कमर का दर्द केवल कमर तक ना रहकर शरीर के दूसरे हिस्सों में भी रेडिएट होने लग जाए तो हमको इस पेन को सीरियसली लेना चाहिए और किसी डॉक्टर का सलाह मशवरा लेना चाहिए। दोस्तों, ये टॉपिक अब उन लोगों के लिए है जिनको अभी तक कमर का दर्द हुआ नहीं है, मींस Prevention के लिए। सबसे नंबर 1 बात इसमें यह है कि हर इंसान को अपने बॉडी का पोस्चर मेंटेन रखना चाहिए। यदि वो खड़ा हुआ है तो कोशिश करे कि वज़न अपने दोनों पैरों के ऊपर दे, और यदि वो चेयर पे बैठा हुआ है तो अपने लोअर बैक को किसी कुशन से सपोर्ट दे। और एक बात और, जब वो कुर्सी पे बैठता है तो कोशिश करे कि कुर्सी की हाइट इतनी हो कि उसके फीट फ्लोर से टच होने चाहिए। नंबर 2 पे है, यदि आपको कोई भारी सामान उठाना है तो लिफ्ट प्रॉपरली, मीन्स कमर के साथ साथ आपको पैरों पर भी वजन देना है। कंप्यूटर पे या ऑफिस वर्क करते समय भी आपको एक ही पोजीशन पर बहुत देर नहीं बैठे रहना है, उससे कमर पर स्ट्रेन पड़ता है। बार बार बीच बीच में शरीर को एक जेंटल स्ट्रेच देते रहना है। हाँ, लेकिन यहाँ ध्यान रखें ओवर स्ट्रेचिंग भी नहीं करना है। इसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है लिसन टू your body. मैं हमेशा बार बार अपने वीडियो में रिपीट करती हूँ, हर इंसान की बॉडी अलग अलग होती है, इसलिए आप ही सबसे ज़्यादा बेहतर अपनी बॉडी को समझ सकते हैं। जब अपनी बॉडी के बारीक बारीक सिम्टम्स को आप खुद नोटिस करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या करना है और क्या नहीं। अब मैं आपसे कुछ योगासन और एक्सरसाइज शेयर करूंगी जो आपको कमर दर्द से बाहर निकलने में हेल्प कर सकते हैं। नंबर 1 पर है भुजंगासन या हम कह सकते हैं कोबरा पोज। नंबर 2 पे है शलभासन। नंबर 3 पे है बालासन या हम बोल सकते हैं चाइल्ड पोज। नंबर 4 पर है सेतुबंधासना और नंबर 5 पर है केट कैमल स्ट्रेच या मार्जरी आसन। ये आसन यदि आप लगाते हैं तो पेशेंट को बहुत हेल्प मिलती है। लेकिन यहाँ मैं फिर से रिपीट करूँगी, यदि आपकी कमर पेन में है, यदि स्पाज़म आया हुआ है तो उस टाइम आपको कोई भी एक्सरसाइज या कोई भी योगा नहीं करना है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन्स की। इसमें नंबर 1 पे है एस्कुलस। एस्कुलस हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसके दोनों हिप्स के बीच वाले हिस्से सैक्रम में पेन होने लगता है। पेशेंट के लिए कोई भी मूवमेंट मुश्किल हो जाती है, उसको जकड़न फील होती है, तब ये दवाई बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। नंबर 2 पे है Rhus tox. इसमें पेशेंट की कमर में दर्द होता है, उसको ऐसा फील होता है कि कमर में उसको मोच आ गई है, स्प्रेन आ गया है, और ये र्यूमेटिज्म की कंडीशन में भी अच्छा काम करती है दोस्तों। जब ठंड के मौसम में पेशेंट की तकलीफ बढ़ जाती है तो भी Rhus tox का अच्छा रोल होता है। इसमें पेशेंट को मूवमेंट से आराम मिलता है और ज़्यादा एक्सर्शन से तकलीफ बढ़ जाती है।
नंबर 3 पर मेडिसिन है Hypericum. यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसके सैक्रम वाले हिस्से में या कॉसिक्स वाले हिस्से में बहुत ज़्यादा पेन होता है, पेन अनबीरेबल होता है और साथ साथ उसको झुनझुनी और टिंगलिंग सेंसेशन या हम कह सकते हैं सुनपन भी साथ में बना रहता है। 4 पर मेडिसिन है Arnica Montana. यह मेडिसिन पेशेंट को हम तब देते हैं जब किसी चोट के कारण नील पड़ जाती है और पेशेंट को कमर में दर्द होने लगता है, तब यह मेडिसिन बहुत कारगर है दोस्तों। अब हम बात करेंगे Causticum की। Causticum मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसकी कमर में दर्द होने के साथ साथ उसके उल्टे पैर में भी तकलीफ होने लगती है। दोस्तों, शियाटिका, लेफ्ट साइडेड शियाटिका में Causticum बहुत अच्छा काम करती है और साथ साथ पेशेंट को इसमें सुनपन और झुनझुनी भी फील होती है। अब हम बात करेंगे रूटा ग्रेविलेंस की। यह मेडिसिन हम पेशेंट को तब देते हैं जब उसकी कमर में बहुत जकड़न फील होती है और सुबह बिस्तर से उठने में उसको ये तकलीफ बहुत बढ़ जाती है। जब ओवर स्ट्रेनिंग के कारण कमर की मसल खिंच जाती है तो यह मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। इसमें पेशेंट को प्रेशर से या दबाने से आराम मिलता है और मौसम यदि ठंडा हो तो पेशेंट की तकलीफ बढ़ जाती है। दोस्तों, होम्योपैथी में पेशेंट की कंडीशन के अनुसार उसके पोटेंसी और डोजेस तय होते हैं, इसलिए आपको अपने पेशेंट को किसी डॉक्टर को फिजिकली दिखाकर ही इनमें से कोई दवाई लेनी है। दोस्तों, यदि आपको मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपके कमर दर्द के पेन में इससे हेल्प मिली हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.